Munawar Faruqui और Khanzaadi में हुई बड़ी लड़ाई। Khanzaadi जो है पिन मार रही है मुनावर को। हालाँकि घर में अगर कोई रहेगा तो घर तो साफ रखना हर किसी की जिम्मेदारी है, बट इस घर में कुछ लोग ऐसे हैं जो कि अपनी जिम्मेदारी को जिम्मेदारी नहीं समझते। वहीं पर जो है Bigg Boss ने सना को पूरा घर हमेशा साफ रहे ऐसा दंड दिया है, पावर के बगैर, ऐसी पावर दी है इम्यूनिटी के बगैर, क्योंकि सना जो है बहुत ही ज़्यादा नाक में दम करके रख रही थी सबके और बहुत ज़्यादा गंदा कर रही थी पूरा घर, इसलिए Bigg Boss ने उसी के ऊपर डाल दिया कि तेरी ड्यूटी है कि सब लोगों को ड्यूटी बांटना और साफ सफाई करवाना। मुनावर आते हैं किचन के पास और आधा किचन और हॉल जो है साफ़ किया होता है और आधा साफ़ नहीं किया होता, जहाँ पर मुनव्वर जो है Khanzaadi की ड्यूटी है। Khanzaadi को बोलते कि ये साफ़ नहीं हुआ, Khanzaadi नहीं मैंने साफ़ कर दिया, मेरा आधा था मैंने साफ़ कर दिया, इतना सारा कचरा निकला है। तो बोलता है अच्छा। वहाँ पर सना ही होती है, सना घूम रही होती है, तो ये बोलती है कि तुम्हें Bigg Boss ने, मुनावर तुम्हें Bigg Boss ने बोला है कि तुम काम वाम देखोगे, ड्यूटीज़ वगैरह देखोगे। तो बोलता कि नहीं ऐसा कुछ नहीं है। तो बोली वो तो सना को दिया है ना। तो ये टोंट जिस तरीके से आ, मारती है Khanzaadi, वहाँ पर मुनावर बोलता है अच्छा ठीक है कोई बात नहीं। तो वो सना को पूछता है, सना यहाँ पर आधा ड्यूटी किसका है, जाओ दम के रूम में जाओ, दिमाग के रूम में जाओ और वहाँ पर जाके पूछो, ये साफ करवाओ। तो Khanzaadi इसके ऊपर भी चढ़ जाती है कि उसकी ड्यूटी है, तुम उसको इंस्ट्रक्शंस दे रहे हो, उसका मतलब उसका कहना है ना, वो जो करना होगा वो करवाना होगा तो करवा लोगी, करवा लेगी, तो तुम्हें इंस्ट्रक्शंस देने हैं, तुम्हें Bigg Boss ने बोला कि तुम काम करवाओगे, ये तो सना के हाथ में है ना। तो मुनावर और इसकी बहुत ज़्यादा बहस होती है इस चीज़ को लेके, जहाँ पर मुनावर का कहना ये है कि मुझे ये, ये जो चीज़ें हैं ये Bigg Boss के बोलने पे नहीं होती है, Bigg Boss बोले या ना बोले, घर के लोगों की ये ड्यूटी है कि घर जो है साफ रहे और घर अगर गंदा है तो मैं इसके ऊपर आवाज़ उठा सकता हूँ। चलो हाँ, ये बात रही कि मुझे सना को ही बोलना चाहिए था, नेक्स्ट टाइम अगर कुछ चीज़ें गंदी होगी तो मैं सना के पास जाके ही बात करूँगा कि सना ये चीज़ गंदी है, ये चीज़ साफ़ करवाओ, वो चीज़ गंदी है, वो चीज़ साफ़ करवाओ, तो मैं डायरेक्टली उसी से बात करूँगा, मैं किसी और से नहीं करूँगा। तो सना जो है वापस आती है, फिर सना के साथ भी लड़ाई होती है। आने वाली वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगी कि आखिरकार मुनावर ने कैसे बोलती बंद करवाई है इन लड़कियों की। इसी के साथ मैं लेती हूँ इजाज़त, नमस्कार।